Hello everyone, कैसे हैं आप सभी? होप सो अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो एक बार फिर से स्वागत है आपका mathsbyRajeshjangra पे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा differentiation of inverse trigonometric function. ठीक है, वैसे तो inverse trigonometric function का बहुत छोटा सा पार्ट जो है हमारे सिलेबस में है, और जो भी 5.3 में क्वेश्चंस गिवन है वो कुछ inverse trigonometric properties, inverse trigonometric functions की प्रॉपर्टी पे बेस्ड क्वेश्चंस है मेरे। ठीक है, तो इन जनरल जैसा उन्होंने सिलेबस दिया है उस पॉइंट ऑफ व्यू से वो नहीं आना चाहिए, लेकिन जैसे सीबीएसई कुछ एमसीक्यू वगैरह जो रिलीज हो रहे हैं उनमें वो प्रॉपर्टीज़ दिख रही है हमें, ठीक है, कि कुछ प्रॉपर्टीज़ हमें पढ़नी पड़ेगी शायद। ठीक है, तो for the sake of completion बोल लो या फिर कोई चीज़ छूटे ना, ऐसा नहीं होना चाहिए कि एग्जाम टाइम पे जाके जब एग्जाम खोल रहे हैं तब हमें पता लगे ओ हो ये भी पढ़ना था हमें। ठीक है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि जो डिफ्रेंशिएशन का मेरा सिलेबस है उसमें उसने लिखा हुआ है कि differentiation of inverse trigonometric functions मेरे सिलेबस में है। ठीक है, लेकिन उस पर बेस्ड जो हमारे एनसीईआरटी में क्वेश्चंस है ना, वो विदाउट inverse trigonometric functions की प्रॉपर्टी के नहीं हो सकते हैं। ठीक है, एक प्रॉपर्टी है जो मुझे पता होनी चाहिए, तो वो प्रॉपर्टी हम सीखेंगे, और जो मेरे inverse trigonometric functions हैं उनके डेरिवेटिव निकालना हम सीखेंगे। इतना का, काम आज करेंगे और then उसके ऊपर बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं वो भी आज ही कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, तो हम सब I think जानते हैं सबसे पहले कि ट्रिग्नो inverse trigonometric functions क्या होते हैं। ठीक है, तो we have only 6 inverse trigonometric functions, यानी 6 ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज होते हैं, उन्हीं का इनवर्स जब लिया गया that become inverse trigonometric function. The first one is your, अगर मुझे दिया जाए कि साइन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव क्या होगा, ठीक है, पहले मैं डायरेक्टली फॉर्मूले लिखवा देता हूँ, ठीक है, फिर मैं इसका डेरिवेशन, बहुत ही आसान है। ठीक है, अगर आपने लास्ट क्लास अच्छे से देखी, यानी आपने इम्प्लिसिट फंक्शन का डेरिवेटिव देखा है तो आप कर सकते हो। मीन्स बाई चांस अगर आपको याद नहीं रहता है कि भाई इसका डेरिवेटिव क्या है, then आप ड्राइव कर सकते हो, वो एक मिनट का काम है। ठीक है, तो first formula is d y by d x of sine inverse x होता है मेरा 1 divide by root of 1 minus x square. Simple, d y by d x of next is your cos inverse x. ठीक है, ये होता है सिंपली सर एक माइनस साइन का डिफरेंस आ जाएगा, बाकी चीजें रहेगी सेम। ठीक है, यानी साइन इनवर्स एक्स और कॉस इनवर्स एक्स के डेरिवेटिव में क्या डिफरेंस है सर, एक माइनस साइन का डिफरेंस है, बाकी चीजें हैं सेम एज इट इज। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं d y by d x of अगर मुझे मिलता है tangent inverse x, it is again 1 divide by 1 plus x square. ठीक है, या 1 divide by x square plus 1, एक ही बात है, उस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि ए प्लस बी लिखो या बी प्लस ए लिखो, simple. The next d y by d x of अगर मुझे मिलता है cot inverse x, that is equal to minus one divide by one plus x square. यानी अब टेंजेंट और कॉस में क्या डिफरेंस आया सर, सिर्फ एक माइनस साइन का। साइन और कॉस में क्या डिफरेंस था, सिर्फ एक माइनस साइन का, दैट्स इट। ठीक है, the next D y by d x of, अगर मुझे मिले सेक इनवर्स एक्स तो ये हो जाएगा simply sir one divide by mod of x into root of x square minus one, ठीक है। And the last one d y by d x of, अभी निकाल के दिखाऊंगा मैं कैसे आए, नो प्रॉब्लम, दिक्कत वाली बात नहीं है। क्या है, one divide by mod of x into root of x square minus one, again the difference is of a minus sign, ठीक है। तीन याद करने हैं और हम सब ने सीखा हुआ डिफ्रेंशिएशन में कि सी लगते ही मेरा साइन क्या हो जाता है, माइनस। तो मतलब अगर मुझे साइन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव आता है, टेंजेंट का आता है और सेक का आता है, ठीक है, तीनों के पॉजिटिव होंगे, बाकी तीन जो बच गए साइन कॉस, साइन वाले के आगे माइनस का साइन लगा दो, कॉट में टेंजेंट वाले का माइनस साइन लगा दो, और सेक और कॉसेक में सिर्फ कॉसेक वाले में जहां सी दिख जाए नेगेटिव साइन लगा दो, बाकी सब एज इट इज रहेंगे। तो ये छह फॉर्मूले हैं, बहुत आसान, बहुत सिंपल से, ठीक है। एज यूजुअल अब मैं इनको बताता हूँ कि आए कैसे, उसकी बात करेंगे सिंपल सा। उसके लिए ना अगर आपने inverse trigonometric function, देखो एक ही क्लास ली थी हमने और उसमें हमें बेसिक से पता लग गया था कि inverse trigonometric function क्या होता है, ठीक है। तो वहां पे आपको ये इस x के बारे में पता होगा कि साइन इनवर्स x का डोमेन क्या होता है, यानी x कहाँ कहाँ के लिए डिफाइन होता है, तो वो हम सबको पता है, this is from minus one to one. ये चीज़ें मुझे क्लियर रहनी चाहिए, ठीक है, तभी ये चीज़ें पॉसिबल है, क्योंकि ये एग्जिस्ट कब करेगा, जब ये इसके बीच में लाई करेगा, ठीक है। सिमिलरली इसके लिए भी मेरा जो डोमेन है सेम रहता है, domain of cos inverse x is this, यानी x के किस किस वैल्यू के लिए डिफाइन होता है, इसके लिए। टेंजेंट इनवर्स एक्स ये किसके लिए होता है सर, ये तो रियल नंबर के लिए, कोई भी रियल नंबर लिख दो कोई दिक्कत नहीं है। Similarly cot inverse x भी for any real number, domain of cos inverse x is, sorry cot inverse x is any real number, clear. Sec inverse और इसके लिए क्या होता है, इन दोनों के लिए जो मेरा डोमेन होता है that is from minus infinity to minus one close is open union close interval one to infinity, इसको कुछ ऐसे बोल देते हैं, ठीक है। इसी को बोलने का तरीका ये भी है, कुछ बोल देते हैं रियल नंबर में से क्या माइनस कर दो sir, open interval minus one to one minus कर दो, ठीक है। और इसी चीज को बोलने का तरीका है कि x is greater than equal to one and x is less than, sorry and नहीं और लगाएंगे, और x is less than equal to minus one, यानी x जो है वन से बड़ा होना चाहिए, वन से बड़ा होना चाहिए और माइनस वन से छोटा होना चाहिए। तो इस बात को कैसे भी लिख दो, डजेंट मैटर, ठीक है। तो ये वो चीज़ें हैं जो हम पहले से जानते हैं, क्लियर, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सो फॉर्मूला याद करना भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है। देखो साइन इनवर्स एक्स में वन डिवाइड बाय क्या है सर, साइन कैसे निकालते हैं, साइन और कॉस वाला फॉर्मूला याद कर लो कि sir sine square theta plus cos square theta is equal to क्या होता था, वन होता था, ठीक है। साइन का फॉर्मूला पूछा है तो साइन स्क्वायर थीटा क्या होगा sir, one minus cos square theta, root इधर लेके जाओ स्क्वायर, तो वन डिवाइड बाय यही मैंने कुछ किया, दैट्स इट, ठीक है। इससे मिलती जुलती चीज़ें। सिमिलरली कॉस के केस में है वही सेम चीज़ें हैं कि भाई कॉस निकालना तो भी कुछ ऐसा ही होता है, तो डिवाइड बाय दिस। टेंजेंट के केस में क्या होता है सर, टेंजेंट होता है one plus tangent square theta, is equal to secant square theta. तो इन फॉर्मूलों से आप याद रख सकते हो। ये चीज़ नीचे लिख दी मैंने। कॉट के केस में भी one plus cot square theta equal to cosec square theta मैंने नीचे लिख दी सर। और सेम इसी फॉर्मूले से सेक बनता है मेरा। कैसे बनेगा सर? सेक बनेगा जब मैं इसको ले जाऊंगा यहाँ पे ऐसे, ठीक है। तो tan square theta equal to sec square theta minus one, ठीक है। तो इंटरलेट करके चीज़ें याद रख सकते हो, याद रखने का तरीका है, बाकी कोई ज़्यादा मुश्किल चीज़ें हैं नहीं, ठीक है। सो, ये तो हो गए मेरे फॉर्मूले भाई जो आपको याद होने ही चाहिए। ये डायरेक्टली भी आपसे पूछे जा सकते हैं और दिमाग में डोमेन हमेशा मेरे रहना चाहिए जब भी मैं inverse trigonometric फंक्शंस की बात करता हूँ, ठीक है, क्लियर। अब बात करते हैं आए कैसे। देखो बहुत सिंपल सा तरीका है। मेरे पास क्या है सर, साइन इनवर्स एक्स है, तो लेट भी मेरे पास फंक्शन गिवन है y is equal to मुझे गिवन है सर साइन इनवर्स एक्स, और मैं इसका डेरिवेटिव पूछता हूँ आपसे, तो ये तो मेरा फॉर्मूला होगा डायरेक्टली। अगर मुझे फॉर्मूला याद है तो मैं बताऊंगा ये मेरा आंसर है सर, मुझे फॉर्मूला नहीं आता तो मैं क्या करूँ, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ सर, हमने ये चीज़ तो पढ़ी थी ना कि sine inverse x y equal to sine inverse x है, तो इसको मैं sine y equal to x लिख सकता हूँ, यस और नो, यस और नो। इसी का तो इनवर्स ये था या इसका इनवर्स ये है, क्लियर। अब दोनों तरफ डिफ्रेंशिएट कर दो, और ऐसा डिफ्रेंशिएशन मैंने लास्ट क्लास में सीखा था इम्प्लिसिट फंक्शन में, differentiating both side you get here dy by dx of sine y is equal to dx by dx. अब मुझे बताइए साइन वाई का डिफ्रेंशिएशन सर सिंपल सा कॉस वाई होगा, साइन का होने के बाद अंदर बचा वाई, वाई का क्या होगा sir dy by dx is equal to x का with respect to x that is one, so dy by dx is equal to क्या हो जाएगा sir one divide by cos y तो लीजिए that is cos y. So ये मेरा आंसर आ गया एक तरह से। लेकिन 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 क्या हो रहा है सर कि प्रॉब्लम क्या है, मुझे आंसर जो चाहिए ना एक्स की फॉर्म में चाहिए, ठीक है। तो देखो मेरे पास साइन वाई है, क्या कॉस वाई निकाल सकता हूँ? बिल्कुल निकाल सकते हैं सर। मेरे पास फॉर्मूला क्या होता है sir, sine square theta plus cos square theta is equal to होता है वन। मुझे कॉस निकालना है सर, तो cos square theta is equal to क्या हो जाएगा sir, one minus sine square theta. इसका मतलब कॉस थीटा क्या हो जाएगा, root of one minus sine square theta, और साथ में लगेगा प्लस माइनस, यस और नो, ऐसा ही होता है। Put the values, so plus minus मेरा as it is root of one minus sine, sine. अब देखो मुझे y निकालना है ना, तो थीटा की जगह किससे रिप्लेस कर दो, y से रिप्लेस कर दो, दैट्स इट। तो साइन y क्या है सर मेरा, x है, और x का हो जाएगा स्क्वायर, तो x स्क्वायर, यानी cos y की वैल्यू क्या आई, plus minus root of one minus x square. चीजें क्लियर, यहां तक किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अब वापस से आते हैं हम कि अब बात है cos y की वैल्यू क्या मैं ऐसा लिखूं, यानी इसका मतलब तो ये हुआ कि मैं लिखूं one divide by root of one minus x square, और यहाँ पे आ गया मेरा प्लस माइनस। अब ऊपर लगाइए नीचे लगाइए डजेंट मैटर, ठीक है, ऊपर लगाइए नीचे लगाइए कोई फर्क नहीं पड़ता। अब मैं वापस से आया, कि ये दोनों प्लस माइनस ही आना चाहिए या सिर्फ प्लस आना चाहिए, सिर्फ माइनस आना चाहिए। तो मैं वापस से यहाँ पहुंचा जो मेरा ओरिजिनल फंक्शन था। मेरा ओरिजिनल फंक्शन क्या बोलता है सर कि साइन इनवर्स एक्स, ये एक्स जो है मेरा माइनस वन से वन के बीच में लाई करेगा। यस और नो सर? बिल्कुल, हमें पता है साइन इनवर्स एक्स का डोमेन जो होता है माइनस वन से वन होता है। अब मैं पूछता हूँ इसकी रेंज क्या होती है? रेंज मतलब इसकी वैल्यू, इस फंक्शन की वैल्यू मतलब वाई की वैल्यू। तो वो क्या होती है सर? वो होती है सर प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच में कंसीडर करूंगा, यानी माइनस पाई बाई टू से लेकर के पाई बाई टू के बीच में। यस और नो सर? बिल्कुल। यानी मैं कहाँ कहाँ हूँ, अगर मैं ध्यान से देखूँ तो मैं हूँ sir minus pi by two मतलब यहाँ से लेकर के पाई बाई टू मतलब यहाँ तक, मतलब फर्स्ट और फोर्थ क्वाड्रेंट में हूँ। और फर्स्ट और फोर्थ क्वाड्रेंट में मेरा कॉस क्या होता है सर? हमेशा पॉजिटिव होता है। कॉस क्या होता है सर? हमेशा पॉजिटिव होता है। तो इसका मतलब ये माइनस नहीं आएगा, सिर्फ प्लस आएगा सर। माइनस नहीं आएगा, क्या आएगा? सिर्फ प्लस आएगा। That's why your formula is something like that. ठीक है, that's why sine inverse x is one divide by root of one minus x square. चीजें क्लियर? यस और नो? दैट्स इट। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट थे, छोटी छोटी चीजें हैं जो समझनी चाहिए आपको। ठीक है, नॉर्मली क्वेश्चंस करने के लिए इनफ है कि आपको ये फॉर्मूले याद हो, दैट्स इट. ठीक है, ये डेरिवेशन आए ना आए डजेंट मैटर, मैटर नहीं करता है क्योंकि आपको करके नहीं दिखाना है, मुझे सिर्फ ये आना चाहिए। ठीक है, बट कुछ कॉन्सेप्ट होते हैं जो इनसे आप सीखते हो, दैट्स वाई मैं आपको ये चीज़ें करा रहा हूँ। ठीक है, ठीक है, जैसे ये वाली चीज़ कि आप प्लस आएगा कि माइनस आएगा, किसमें प्लस आएगा किसमें माइनस आएगा, नया कॉन्सेप्ट मिल गया। सिमिलरली आप कॉस इनवर्स एक्स का कर सकते हो। ठीक है, सेम प्रोसीजर रहेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ डिफरेंस क्या रहेगा, इसकी बजाय यहाँ साइन वाई आएगा और वो भी माइनस साइन के साथ। ऐसा क्यों? ठीक है, क्योंकि भाई जब मैं साइन वाई, सॉरी यहाँ पे क्या होगा, जब मैं क्या कर दूंगा, साइन की बजाय फंक्शन लूंगा cos inverse x, so now this become your cos y, और कॉस वाई का डेरिवेटिव होता है सर माइनस का sine y, minus sine y into d y by d x. बाकी चीजें रहेगी एज इट इज, साइन फिर भी प्लस ही आएगा क्योंकि इसका डोमेन तो यही होता है, बट रेंज जो होती है वो क्या होती है, जीरो से पाई, यानी फर्स्ट एंड सेकंड क्वाड्रेंट, और फर्स्ट और सेकंड में साइन क्या होता है सर, पॉजिटिव होता है। ठीक है, तो ये वाला मैंने करवा दिया, ये आप खुद से करोगे। सिमिलरली बाकी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, फिर भी एक एक पार्ट और मैं करवा देता हूँ। ठीक है, जैसे टेंजेंट कॉट में, टेंजेंट में पॉजिटिव होता है, चलो मैं कॉट वाला करवा देता हूँ। ठीक है, और एक मैं नीचे वाले दोनों में से करवा दूंगा, एक एक मैं करवा दूंगा, एक एक आप खुद से कर लेना। ठीक है, ये मैंने करवा दिया, ये आप खुद से ट्राई करेंगे, नहीं आता है कमेंट सेक्शन में बताएंगे, हम करेंगे वापस से, कोई दिक्कत नहीं, आएगा कहीं नहीं जाएगा। कौन सा करें, नेगेटिव साइन वाला कर लेते हैं, पॉजिटिव वाला तो कर ही लेते हैं, नेगेटिव वाला देखो। तो मैंने फंक्शन लिया sir y is equal to, same procedure है, कुछ अलग नहीं है, कॉट इनवर्स एक्स। ठीक है भाई, फिर से मैं इसको लिखूंगा कि cot y is equal to क्या हो गया सर मेरा एक्स, ये तो सबको पता है। डिफरेंशिएटिंग बोथ साइड, कॉट का डिफरेंशिएशन होता है सर कॉसेक स्क्वायर वाई, लेकिन नेगेटिव साइन के साथ। सी वाले का डेरिवेटिव हमेशा माइनस होता है। ये तो कॉट का हो गया, बचा वाई, तो वाई का लिखोगे d y by d x.
is equal to x का derivative with respect to x is one. So now dy by dx क्या होगा सर मेरा, is equal to one divide by, ये माइनस साइन उधर ले जाओ तो ये माइनस, ये एज इट इज नीचे चला जाएगा, that is your cosec square y. चीज़ें क्लियर? मुझे आंसर किसकी फॉर्म में चाहिए, एक्स की फॉर्म में, तो फिर से वही फॉर्मूला सर मेरे पास क्या होता है, one plus cot square y जो होता है वो इक्वल टू होता है कॉसेक स्क्वायर वाई के इक्वल, ठीक है। यहाँ तो प्लस माइनस का लफड़ा ही नहीं है, वन कॉट वाई की वैल्यू एक्स है तो this simply become one plus x square, put the value, so minus one divide by one plus x square, that's your answer. Clear? Tangent होता तो ये सेक स्क्वायर बन जाता, सेक निकालते तो सेम प्रोसीजर है, सिर्फ माइनस साइन नहीं आता, that's it. Easy, it's very easy, ठीक है। सो अब इन दोनों को देख लो, ठीक है, कोई भी एक ले सकते हो, डजेंट मैटर, सेम प्रोसीजर रहेगा, ठीक है। लोग माइनस से डरते हैं, माइनस वाला करवा देता हूँ, प्लस वाला खुद से कर लेना, यानी कॉसेक वाला करवा देता हूँ मैं। तो now the function is y is equal to cosec inverse x. Again do the same process, we get a cosec y is equal to हो जाएगा x, differentiating both side. Cosec का डिफरेंशिएशन क्या होता है भाई सर, कॉसेक का होता है cosec y into cot y, और सर c वाला है तो माइनस का साइन आएगा, तो ये तो सिर्फ कॉसेक का हुआ, क्या बचा y, तो y का लिखोगे dy by dx is equal to x का with respect to x sir one हो गया। मेरे पास बचा dy by dx is equal to क्या होगा, देखो ये माइनस एक्स्ट्रा है, ये ऊपर चला जाएगा, ये वाली टर्म नीचे जाएगी, तो ये हो जाएगा cosec y into cot y। चीजें यहां तक क्लियर, यस और no? Yes. Now cosec y minus one divide by, sir cosec y तो मैंने x लिया था तो ये तो x ही आएगा सर, कोई दिक्कत सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कॉट y निकालो, तो फिर से सर मेरे पास वही है कि one plus cot square y is equal to होता है कॉसेक स्क्वायर वाई। वन को उधर ले जाते हैं तो ये हो जाएगा sir cot square y is equal to cosec square y minus one. मुझे कॉट चाहिए तो ये जब रूट उस साइड जाएगा तो फिर से बात आ जाएगी प्लस माइनस वाली, किसकी बात है ये प्लस माइनस, ठीक है। तो अब मुझे देखना पड़ेगा कि प्लस आएगा कि माइनस आएगा फिर से, ठीक है। तो एक बार मैं एज इट इज वैल्यू लिख देता हूँ भाई, कॉट वाई की वैल्यू जो होगी ना वो root of cosec square y minus one, ठीक है। और कॉसेक स्क्वायर वाई क्या है, कॉसेक वाई क्या है सर एक्स, तो इसकी जगह मैं लिख देता हूँ sir x square, so this is your x square minus one. I think यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं, यानी मैं इसी को यहीं लिख सकता हूँ plus minus root of x square minus one. यहाँ तक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अब बात ये आती है ये प्लस माइनस का क्या करूँ, ठीक है, प्लस आएगा कि माइनस आएगा कैसे डिसाइड करूँ, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखो ध्यान से, कॉसेक फिर से अगर मैं इसके डोमेन की बात करूं तो डोमेन कहां से कहां तक होगा सर? सर एक्स की वैल्यू होनी चाहिए माइनस इन्फिनिटी से लेकर के माइनस वन तक, क्लोज इंटरवल, और इन्फिनिटी के साथ हमेशा open interval, union close interval one to open interval infinity तक। ये होता है सर मेरा डोमेन। और रेंज यानी वैल्यू ऑफ वाई क्या होगी सर? इसकी वैल्यू ऑफ वाई होगी sir close interval minus pi by two से लेकर के पाई बाय टू तक, लेकिन बीच में एक वैल्यू हम निकाल लेते हैं, वो होती है सर जीरो। हम क्या निकाल लेते हैं? जीरो इसमें से निकाल देते हैं, ठीक है। तो यानी इस y की वैल्यू जो होगी वो कहाँ होगी sir? Again we are in the fourth and third quadrant except this, बस ये वैल्यू नहीं होनी चाहिए बीच में, ठीक है, जीरो वाली। इसके अलावा बाकी सारी वैल्यूज होगी, ठीक है। यानी हम होंगे फोर्थ क्वाड्रेंट में और हम होंगे फर्स्ट क्वाड्रेंट में, ठीक है भाई। कोसेक से जब मैंने कोट की वैल्यू निकाली तो आप ध्यान से देखो, अगर मैं कोसेक की बात करूं तो कोसेक क्या होता है सर? फर्स्ट में तो सब पॉजिटिव होता है, लेकिन फोर्थ में क्या होता है? नेगेटिव। और कोट की बात करूं तो कोट के केस में भी सेम होता है सर, कोट के केस में भी क्या होता है? सोम सेम होता है, यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट में दोनों पॉजिटिव होते हैं और फोर्थ क्वाड्रेंट में दोनों ही नेगेटिव होते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है सर कि मान लो अगर मैं इस फंक्शन की वैल्यू वन से इन्फिनिटी तक, यानी इस x को अगर मैं ले लेता हूं पॉजिटिव, मैंने एक मिनट के लिए माना भाई x की वैल्यू मैंने पॉजिटिव यानी वन से इन्फिनिटी ली, तो पॉजिटिव कहाँ है? फर्स्ट क्वाड्रेंट, यानी मेरी वैल्यू जो है जीरो से लेकर के पाई बाय टू के बीच में अगर लाई कर रही है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर ये वैल्यू है, x मेरा पॉजिटिव है तो ये भी पॉजिटिव, यानी इस प्लस माइनस में से मेरा साइन क्या आएगा सर? सिर्फ प्लस का साइन आएगा अगर मैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में हूं तो। लेकिन अगर मैं मूव करता हूं सेकंड सॉरी फोर्थ क्वाड्रेंट में, तो फोर्थ क्वाड्रेंट का मतलब है मैं ये x क्या ले रहा हूं सर? अब मैं नेगेटिव x ले रहा हूं। क्या वैल्यू ले रहा हूं मैं? नेगेटिव x ले रहा हूं, ठीक है। ये अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में है तो कॉट y की वैल्यू भी क्या आएगी सर? नेगेटिव ही आएगी। तो अल्टीमेटली देखो ये भी माइनस, ये भी माइनस, तो minus minus again this become plus, ठीक है। तो अल्टीमेटली यहां साइन का कोई रोल नहीं रहेगा, ठीक है, क्योंकि जब ये कॉट है, ये जब प्लस होगा तो ये भी प्लस होगा, यानी दोनों जब फर्स्ट क्वाड्रेंट में होंगे दोनों पॉजिटिव होंगे, और दोनों जब सेकंड क्वाड्रेंट में होंगे, सॉरी फोर्थ क्वाड्रेंट में होंगे तब दोनों नेगेटिव होंगे, ठीक है। दैट्स वाई यहाँ पे इस फॉर्मूले में हम क्या यूज करते हैं सर? मोड यूज करते हैं, इसीलिए मैंने यहाँ पे मोड यूज किया हुआ है, ठीक है। तो डजेंट मैटर एक्स की वैल्यू पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, doesn't matter, you can use this like that, clear, that's it, ठीक है। तो सिमिलरली आप सेक के लिए कर सकते हो, ठीक है। समझ में आया बहुत अच्छी बात है, नहीं आया कोई बात नहीं, फॉर्मूला याद करो काम चल जाएगा, ठीक है भाई। सो अब हम बात कर लेते हैं कुछ trigonometric sorry inverse trigonometric functions की प्रॉपर्टीज़ की, ठीक है। तो ये तो मेरे जस्ट फॉर्मूले थे जो मैंने ड्राइव करवाए, ठीक है, जिनकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी, बट फिर भी बच्चों को आने चाहिए, तो दैट्स वाई मैंने करवा दिए, कोई बात नहीं, ठीक है। सो अब जो नेक्स्ट पार्ट मैं करवाने वाला हूं वो है मेरी inverse trigonometric functions की कुछ प्रॉपर्टीज जो मुझे पता होनी चाहिए ताकि मैं आगे वाले क्वेश्चंस कर पाऊं, ठीक है। तो वो प्रॉपर्टीज क्या है ध्यान से देखिए।
एक बात हमेशा ध्यान रखिए कि जहां पे भी ये चीज़ें मैं लिख दूं, ठीक है, या कोई भी फंक्शन, डजेंट मैटर, आप inverse trigonometric function पढ़ रहे हो, कोई भी टाइप के फंक्शन पढ़ रहे हो, डजेंट मैटर, आपको ये पता होना चाहिए कि उस फंक्शन का डोमेन क्या है, ठीक है, वो क्लियर कट आपके माइंड में होना चाहिए। अदरवाइज आप जब उस फंक्शन को डिफाइन कर पाओगे तभी आप उस फंक्शन पे कोई फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हो, अदरवाइज नहीं कर सकते, ठीक है। तो आगे के क्वेश्चंस मुझे करने के लिए डिफरेंशिएशन की कौन सी प्रॉपर्टी की जरूरत है वो मैं लिखता हूं कि अगर मुझे एक फंक्शन मिलता है साइन इनवर्स साइन एक्स इस टाइप से, इसका आंसर क्या होगा सर? एक्स ही होगा, ठीक है। अब ध्यान देने वाली बात है, ये एक्स क्या है? साइन एक्स, अब ये एक्स एंगल है, यानी ये एक्स कहां से कहां लाई करना चाहिए, दिमाग में होना चाहिए माइनस पाई बाई टू से लेकर के पाई बाई टू के बीच में, यानी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच की मैं बात करूंगा जहां ये फंक्शन वन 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 टू होता है, क्योंकि साइन इनवर्स तभी एग्जिस्ट करेगा, ठीक है। सिमिलरली अगर मुझे मिलता है cos inverse cos x, this is also equal to x. अब एक्स कहाँ होना चाहिए सर? जो इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच होती है कॉस की क्या होती है सर? क्लोज इंटरवल जीरो से pi. The next one is your tangent inverse tangent x, ये भी क्या होगा सर मेरा? एक्स ही होगा। अब इसकी डोमेन कहाँ होता है सर? ठीक है, टेंजेंट का कहाँ होता है? Open interval minus pi by two से लेकर के pi by two, open interval, क्योंकि 90 पे मेरा डिफाइन नहीं होता टेंजेंट, ठीक है। Next similarly cot inverse cot x is also equal to sir x, यानी सब ऐसे ही होगा। कोई भी trigonometric फंक्शंस का इनवर्स ले लो, इनटू trigonometric function के साथ जो भी फंक्शन है उसका आंसर वही होगा, बट कंडीशन ये है कि ये एक्स जो है इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच में लाई करना चाहिए, दैट्स इट, ठीक है। अगर मैं इन जनरल फॉर्मूला लिखूं तो trigonometric function का inverse, trigonometric function का इनवर्स चाहे वो कोई भी हो, इनटू trigonometric फंक्शंस, और ये जो एंगल है एक्स, ये हमेशा एक्स ही रहेगा। किस कंडीशन में? जब ये एक्स जो है इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच में लाई करेगा, दैट्स इट, ठीक है। सो दिस इज अगेन एक्स, और ये एक्स कहाँ लाई करना चाहिए सर? ठीक है, this is from zero to pi open interval, ठीक है, this x is from there. The last one is your sec inverse sec x is also x and cosec inverse cosec x is also x. So इसके लिए x कहाँ लाई करना चाहिए सर? अगेन जीरो से पाई बट क्लोज इंटरवल, लेकिन क्या नहीं होना चाहिए इसमें पाई बाय टू, क्योंकि 90 पे ये भी डिफाइन नहीं होता। सिमिलरली ये x कहाँ से कहाँ होगा sir? Close interval pi by two minus pi by two से पाई बाय टू, ठीक है, बट क्या नहीं होना चाहिए इसके अंदर? जीरो नहीं होना चाहिए, दैट्स इट, ठीक है। तो ये कुछ फॉर्मूले हैं जिनकी मुझे ज़रूरत पड़ेगी आगे के क्वेश्चंस सॉल्व करने के लिए। ये प्रॉपर्टीज़ हैं inverse trigonometric functions की जो मुझे पता होनी चाहिए, ठीक है। तो sine inverse sine x in general देखो ये डोमेन देखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है मुझे 99% क्वेश्चंस में, क्योंकि वो उस डोमेन में ही दिए जाते हैं क्वेश्चंस, ठीक है, बट फिर भी मुझे एक बार चेक करना होता है जब वो उसके बारे में बोलेगा, तो कैसे चेक करेंगे वो क्वेश्चंस में हम देखेंगे, ठीक है। लेकिन जब ये x इसमें रेंज में होगा तभी मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, अदरवाइज मैं नहीं लिख सकता हूँ, ठीक है। तो सीधा फॉर्मूला क्या है, टेंजेंट सॉरी trigonometric function का इनवर्स इनटू trigonometric function जो जिसमें मिलता है वो x एज इट इज लिख दो बस, ठीक है। और we can say simply sir इससे एक कैंसिल आउट ये बच जाता है, ठीक है। याद करने का तरीका है और कुछ नहीं है, क्लियर। ये जरूरत है मुझे करने की, ठीक है। अब इससे रिलेटेड एक प्रॉपर्टी और बता देता हूं कि अगर इसका रिवर्स भी मिल जाए, कि अगर मुझे मिलता है sine into sine inverse x, यानी साइन के अंदर साइन इनवर्स एक्स ऐसे, ये भी एक्स होता है, लेकिन ध्यान देने वाली बात है कि अब साइन इनवर्स एक्स इसका डोमेन जो है वो हो जाता है माइनस वन से वन, ये ध्यान रखना है। यहां पे इसको भूल जाओ, इस साइन एक्स को देखो, ये एक एंगल है, एंगल क्या होता है माइनस पाई बाई टू से प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच में आता है, ठीक है। Sine inverse x, x sine theta की वैल्यू कहां से कहां तक वेरी करती है, माइनस वन से वन तक, ठीक है। सिमिलरली आप हर एक ट्रिग्नोमेट्रिक यानी cos of cos inverse x कहां से ये होगा सर एक्स, एक्स कहां से कहां तक होना चाहिए सेम सर, साइन और कॉस के लिए तो सेम होता है। सिमिलरली आप टेंजेंट, कॉट, सेक और कॉसेक के लिए कर सकते हो, बस आपको ये पता होना चाहिए कि उनकी रेंज क्या होती है, यानी साइन कॉस थीटा इनकी रेंज क्या होती है, और we can say inverse trigonometric functions की जो क्या होती है, जो मैंने यहाँ बताया, ठीक है, कि इसका डोमेन ये होगा, ये होगा, then for this one real number, real number, and for this one जो हमने लिखा था माइनस इन्फिनिटी से minus one union one to infinity, ठीक है। तो उसके लिए ऐसे फंक्शन भी वर्क करेंगे, ठीक है, सबके लिए छः के छः ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूला के लिए। यानी सिंपल सा कॉन्सेप्ट क्या होता है सर, और एक इंपॉर्टेंट चीज मैं यहाँ बताऊंगा, याद रहेगा नहीं, ठीक है, कि अगर मैं जैसे मैंने आपको लिखा है कि कोई भी trigonometric function है उसका इनवर्स है, देन trigonometric function x ऐसे मुझे गिवन है, तो इसका आंसर क्या होगा सर, एक्स होगा। जब ये एक्स क्या होना चाहिए सर, एक्स क्या होना चाहिए, प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच में होना चाहिए, और ये आपको पता होना चाहिए प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच क्या है। अगर नहीं पता तो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक वाला चैप्टर देखो पहले, ठीक है, प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच के अंदर होना चाहिए, ठीक है। और अगर मुझे मिलता है trigonometric function into trigonometric functions का इनवर्स अगर मुझे मिलता है, then it is also equal to x, then it is also equal to x, ठीक है। अब ये एक्स कहाँ लाई करना चाहिए सर, इसकी यानी टेंजेंट की जो रेंज होती है, ठीक है, यानी हर एक फंक्शन के लिए इनवर्स फंक्शन का जो डोमेन होता है और वी कैन से जो सीधा फंक्शन है यानी साइन एक्स की जो रेंज होती है उसके अंदर होना चाहिए, ठीक है। तो ये होगा तो ये वैलिड है दोनों फॉर्मूले, ठीक है। दूसरी चीज वन मार्कर में भी पूछ ले आपसे, बट मे भी नहीं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पूछना चाहिए, कि अगर मैं आपको बोलूँ ना कि sine inverse sine x is equal to x and sine sine inverse x, ठीक है, तो कभी भी जब आपको ये गिवन होगा एक्स की वैल्यू डजेंट मैटर कुछ भी हो, एटलीस्ट दोनों में से एक ट्रू होता है, कम से कम एक ट्रू होता है, कम से कम इन दोनों में से क्या होता है, एक ट्रू होता है, ठीक है। तो वाई चस वन मार्कर आपसे पूछ ले तो बता देना, ठीक है। बस इतनी इन्फॉर्मेशन इनफ है, ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं सीधा मूव करता हूँ कि मेरे पास जो क्वेश्चंस होंगे उनको मुझे कैसे करना है, ठीक है। ये आपको याद रहने चाहिए, बहुत आसान है। सिंपल साइन का डेरिवेशन तक मैंने करवा दिया जिसकी ज़रूरत नहीं थी, ठीक है। तो अब हम करेंगे इन पे बेस्ड क्वेश्चंस, और उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है कि आपने जो इलेवेंथ स्टैंडर्ड में ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूले जो किए थे ना, वो आपको अच्छे से आने चाहिए। अगर आपको ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूले नहीं आते हैं तो फिर आपको प्रॉब्लम है, ठीक है। ट्रिग्नोमेट्री आपकी अच्छी होनी चाहिए। इलेवेंथ स्टैंडर्ड में जो हमने फॉर्मूले किए थे वो आपको अच्छे से आने चाहिए। तो आगे जो मैं क्वेश्चंस करवाने वाला हूँ वो चुटकियों में हो जाएंगे, अदरवाइज फॉर्मूले ढूंढते रहोगे, ठीक है। तो याद नहीं है तो बेटा पहले याद करो, ठीक है। एक बार पूरे सारे फॉर्मूले एक पेज पे लिखो, क्वेश्चंस को सॉल्व करो, बार बार प्रैक्टिस करोगे याद हो जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट मूव करता हूँ मैं, एक क्वेश्चन लेता हूँ और ठीक है, फॉर्मूले में दोबारा रिवाइज नहीं करवाने वाला, वो फॉर्मूले जो जिस क्वेश्चन में जो यूज होगा वो उसके साथ मैं आपको बताता रहूँगा, ठीक है। बाकी काम आपको खुद करना है। क्लियर? स्टार्ट करते हैं। देखो भाई, इसका 5.3 का क्वेश्चन नंबर 9 मुझे गिवन है, ठीक है। तो क्या दिया हुआ है, y is equal to sine inverse two x divide by one plus x square, ठीक है। अब कुछ बच्चों के दिमाग में ये भी आ सकता है अभी तक जो हमने किया सर कि चैन रूल हमने पढ़ा हुआ है ना, ठीक है, पहले साइन इनवर्स का करते हैं, फॉर्मूला हमारे पास है, अभी अभी हमने पढ़ा है, एंड then जो फंक्शन बच गया उसका डेरिवेटिव करते हैं, ठीक है। तो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो क्वेश्चन जो है ना बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, ठीक है। कैसे कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, देखो बेटा, पहले one divide by root of one minus x, यानी ये पूरी टर्म जितनी गिवन है उसका स्क्वायर, और फिर इसका डेरिवेटिव, उसका भी क्वेश्चन रूल से लगाओगे तो नीचे स्क्वायर आएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा लेंथी और हेक्टिक प्रोसेस है। बेटर क्या है, वही चीज़ हम कर रहे हैं, इसलिए मैंने वो आपको प्रॉपर्टी बताई। क्या करना है आपको, सिंपल सा ऐसा क्वेश्चन जब भी दिखे साइन इनवर्स दिखते ही तो मेरे दिमाग में आना चाहिए inverse trigonometric functions में मैंने क्या पढ़ा सर, इस चैप्टर से पहले मैंने जो बताया एक ही टाइप की प्रॉपर्टी बताई कि सर कोई भी trigonometric functions का इनवर्स दिखे उसकी अगर मैं trigonometric function लिख दूं और यहाँ पे x मिल जाए, और ये x क्या होना चाहिए प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच में, तो इसका आंसर x आ जाता है, सिंपल सा, ठीक है। तो साइन के लिए मुझे याद आता है सर कि अगर मुझे मिले साइन इनवर्स साइन x तो ये होता है सर मेरा x के इक्वल। ये किसके इक्वल होता है सर, सिंपल सा x के इक्वल होता है, ठीक है। बस कंडीशन क्या है, ये x जो है प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच मतलब माइनस पाई बाई टू से लेकर के पाई बाई टू के बीच में लाई करना चाहिए।
ठीक है, ये हर बार मैं क्यों बोल रहा हूँ कि 99% केसेस में ये लाई करेगा, 1% केस होगा जो आपके नंबर खा जाएगा। ठीक है, तो उसका मुझे ध्यान रखना है। तो इसका मतलब मेरे दिमाग में आया यार यहाँ से कि ये मैंने पढ़ा है सर, इसका मतलब क्या मैं इसको साइन इनवर्स एक्स की फॉर्म में ला सकता हूँ, सॉरी साइन एक्स की फॉर्म में लिख सकता हूँ। ठीक है, ऐसा दिमाग में आते ही मेरे समझ में आना चाहिए कि यहाँ पे जो फंक्शन होगा ना हमेशा वो एक साइन का फॉर्मूला होगा। ठीक है, कोई ना कोई साइन का फॉर्मूला आपने इस टाइप से पढ़ा होगा जो ऐसा दिखता होगा। ठीक है, कुछ याद आया? नहीं आया तो मैं बता दूं। देखो अगर नहीं आ रहा ना तो क्या करना है आपको कि साइन के जितने फॉर्मूले पड़े हैं ना सारे लिख लो। ठीक है, उनमें से कोई ना कोई एक यहाँ फिट बैठेगा। देखो कैसे, साइन टू थीटा मेरा होता है sir two tangent theta whole divide by one plus tangent square theta. याद आया कि नहीं आया? क्या साइन टू थीटा का एक फॉर्मूला होता है two tangent theta divide by one plus tangent square theta, yes और नो? यस। अब ध्यान से देखो, जहां जहां एक्स है अगर मैं उसके जगह टेंजेंट थीटा रख दूं तो मेरा काम बन सकता है कि नहीं बन सकता? सर बिल्कुल बन सकता है, ये तो साइन बन जाएगा। अगर साइन बन जाएगा तो बनाओ ना। ठीक है, बस यही काम मुझे करना है। तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे सब्सटीट्यूट करूंगा कि मैं करता हूं कि put x is equal to tangent theta. X को टेंजेंट थीटा पुट करने से क्या हुआ, ध्यान से देखो, y is equal to क्या हो गया सर मेरा, sine inverse two into x की जगह मैंने रख दिया sir tangent theta whole divide by one plus x की जगह फिर से मैंने रखा tangent theta, this become tangent square theta. तो y is equal to this become your sine inverse two tangent theta divide by one plus tangent square theta. तो सर अभी अभी मैंने यही तो फॉर्मूला बताया, this simply become sir sine two theta. चीजें क्लियर? यहां तक किसी को दिक्कत? सर कोई दिक्कत नहीं है। अब मुझे सिर्फ क्या देखना है, ये इक्वल टू टू थीटा हो जाएगा, लेकिन उसके लिए कंडीशन है कि सर ये टू थीटा जो है ना इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच यानी माइनस पाई बाई टू से लेकर के पाई बाई टू के बीच में लाई करना चाहिए। यस और नो? यस, बिल्कुल करना चाहिए। तो फिर मैंने एक बार फिर से क्वेश्चन की तरफ देखा और मैंने पाया कि सर इसने एक्स के बारे में कुछ नहीं बोला, इसने कुछ इंफॉर्मेशन मुझे ऐसी नहीं दी है जिसके अकॉर्डिंग मैं इसको ले सकूंगी, ये कहाँ लाई करता है कहाँ नहीं लाई करता। ठीक है, तो इस कंडीशन के लिए मुझे हमेशा मान के चलना है ये मेरा प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच में लाई कर रहा है। अगर यहाँ पे एक्स की कोई कंडीशन हो जो कि आपको नेक्स्ट क्वेश्चन में दी होगी, वहां से मैं करवाऊंगा। अगर मुझे क्वेश्चन सिंपल ऐसा दे दे और वो बोलता है कि भाई d y by d x निकालो इसका, ठीक है, और उसने कुछ कंडीशन नहीं दी है मुझे, कुछ कंडीशन नहीं दी है, तो फिर मुझे मेरे फेवर में मान के चलना है। बस मान के चलो कि फर्स्ट क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है, फर्स्ट क्वाड्रेंट मतलब इसमें, इसमें है, तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ, काम खत्म। यस नो? यस।
क्या मेरा क्वेश्चन सॉल्व हो गया? नहीं सर, मुझे d y by d x निकालना है, तो वापस से थीटा निकालना है, तो यहाँ से थीटा निकालो। देखो इसका थीटा क्या हो जाएगा sir? Simply theta is equal to tangent inverse x. क्या चीज़ समझ में आई? ठीक है, x equal to tangent theta है तो थीटा क्या हो जाएगा सर? टेंजेंट इनवर्स एक्स हो जाएगा। So put the value, it mean this become two into tangent inverse x. क्या चीज़ें क्लियर? जी बिल्कुल क्लियर। अब मेरे पास एक फंक्शन बन गया sir, y is equal to two tangent inverse x. हो गया सर? हो गया। इसका आंसर क्या होता है सर? टू तो कांस्टेंट है एज इट इज, सॉरी क्या निकालना है sir? D y by d x, differentiating both side, two तो कांस्टेंट है सर बाहर। अब मुझे बताइए टेंजेंट इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव मैंने थोड़ी देर पहले पढ़ा था sir, one divide by one plus x square, लिख दो one divide by one plus x square, that's your answer. Clear? Easy हो गया कि नहीं हो गया? एक प्रॉपर्टी से मेरा काम देखो कितना आसान हो गया, ठीक है। अदरवाइज मुझे बहुत सारी कैलकुलेशन करनी पड़ती, बट इसके लिए आपकी ट्रिग्नोमेट्री थोड़ी अच्छी होनी चाहिए, मुझे पता होना चाहिए कौन सा फॉर्मूला है, ठीक है। और देखो ये हमेशा मुझे आइडिया देगा कि इस टाइप का फॉर्मूला चाहिए। अगर बाई चांस कहीं प्लस माइनस में गड़बड़ भी हो रही है ना, तो भी ये फॉर्मूला बता रहा होगा कि बेटा यहाँ प्लस नहीं माइनस आता है, ठीक है। तो एक दो क्वेश्चन और देखते हैं, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। और वैसे तो ये डायरेक्ट फॉर्मूले बन जाते हैं, ठीक है। अगर एलिमेंट की बुक से कोई बच्चा पढ़ता है ना, तो वहाँ पे फॉर्मूले लिखे होते हैं डायरेक्टली, जितने क्वेश्चन तुम्हारे एनसीईआरटी में गिवन है सारे फॉर्मूले हैं, ठीक है। आप आर डी शर्मा पढ़ो, एलिमेंट्स पढ़ते हो, ठीक है, तो उनके लिए तो ये फॉर्मूले होते हैं डायरेक्टली। सो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन में क्या गिवन है भाई, y is equal to tangent inverse, अंदर मुझे गिवन है sir three x minus x cube, three x minus x cube whole divide by one minus three x cube, ये मुझे गिवन है। और इसने साथ में ये बोला है एंड मेरा x जो है ना सर वो minus one by root three से लेकर के वन बाय रूट थ्री के बीच में लाई करता है, ऐसा कुछ बोला है भाई? यस, ये कंडीशन मुझे गिवन है। So now we have to differentiate this और we have to find d y by d x. बताइए कैसे करोगे? ठीक है, वही तरीका, फॉर्मूला ढूंढते हैं। ऐसा कोई फॉर्मूला याद आता है? ठीक है सर, बिल्कुल याद आता है। कौन सा? टेंजेंट थ्री थीटा एक फॉर्मूला होता है जिसको मैं लिख सकता हूँ three tangent theta minus tangent cube theta divided by one minus three tangent square theta. ठीक है, अगर मुझे याद भी नहीं है ना तो मैंने तो इसको देख देख के लिख दिया। ठीक है, सिंपल सा है। तो यहाँ क्या बनेगा, टेंजेंट थ्री थीटा। और जब ऑब्जेक्टिव करोगे ना, दो चार क्वेश्चन ऐसी प्रैक्टिस कर लोगे ना, तो सिर्फ फॉर्मूला याद करना है, डायरेक्ट आंसर आएगा।
ठीक है, सिर्फ फॉर्मूला याद करना, बट कॉन्सेप्ट मैं बोलता हूँ आना चाहिए आपको, ठीक है। बाकी चीज़ें आप जैसे प्रैक्टिस करोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, वो ट्रिक वगैरह ये जो फालतू की चीज़ें होती हैं ना अपने आप बनती जाती हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे जैसे मैं इसी में बताऊंगा आपको, ठीक है, कि कैसे अगर मेरी थोड़ी सी प्रैक्टिस अच्छी होगी तो कैसी होगी चीज़ें, ठीक है। मूव करते हैं तो अगेन मैं क्या सब्सटीट्यूट करूंगा सर, एक्स को सब्सटीट्यूट करता हूं टेंजेंट थीटा। एक्स को जैसे ही मैंने टेंजेंट थीटा सब्सटीट्यूट किया, this y is equal to क्या बन जाएगा सर मेरे पास, tangent inverse three tangent theta minus tangent cube theta whole divide by one minus three tangent square theta. जहां जहां एक्स था मैंने टेंजेंट लिख दिया। ये फॉर्मूला मुझे याद है सर क्या बन जाएगा, दिस इज, तो यार this is your tangent inverse tangent three theta. अब देखो भाई, अब ये थ्री थीटा कहाँ लाई करना चाहिए सर टेंजेंट के लिए, कि अगर ये थ्री थीटा मेरा किस किस के बीच में हो जाए sir, sorry not minus pi by two से लेकर के पाई बाय टू के बीच में होना चाहिए। यही तो होता है ना भाई, टेंजेंट थीटा की जो प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच है वो क्या होती है, ये होती है। और यहाँ जो भी एंगल होता है doesn't matter, it is theta, three theta, x y z कुछ भी हो डजेंट मैटर, ये हमेशा क्या होना चाहिए सर, इसके बीच में आएगा तभी ये फॉर्मूला अप्लाई होगा। यानी ये इक्वल टू थ्री थीटा कब होगा, जब ऐसा होगा, अदरवाइज ये ऐसा पॉसिबल नहीं है, ठीक है। तो अब इस कंडीशन के लिए ना मुझे उस एक्स की हेल्प लेनी थी। लास्ट क्वेश्चन में क्या था, ये कंडीशन मेरे पास नहीं थी, अब है ना तो निकालो फिर, ठीक है। ये हटा दूं भाई, ठीक है, फॉर्मूले में बाद में बता दूंगा आपको, होप आपने नोट भी कर लिए होंगे, ठीक है। तो अब ये हमेशा मुझे एक बार चेक करके देखना है कि सर मुझे क्या गिवन है, कि मुझे ये गिवन है सर एक्स जो है ना मेरा वो minus one by root three से लेकर के वन बाई रूट थ्री के बीच में लाई करता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं सर। एक्स को मैंने बोला टेंजेंट थीटा, तो भाई जहां एक्स लाई करता है, एक्स का मतलब टेंजेंट थीटा, इसका मतलब टेंजेंट थीटा भी कहाँ लाई करता है सर, सर टेंजेंट थीटा भी minus one by root three से लेकर के वन बाई रूट थ्री के बीच में लाई करता है, ठीक है। तो अब मुझे ये बताओ बेटा, टेंजेंट थीटा अगर इन दोनों के बीच में है तो थीटा कहाँ से कहाँ तक होना चाहिए, थीटा वन बाई रूट थ्री कहाँ होता है, ये सॉरी टेंजेंट थीटा जो है वन बाई रूट थ्री किस एंगल के लिए होता है, वन बाई रूट थ्री होता है सर थर्टी डिग्री यानी पाई बाई सिक्स के लिए। तो माइनस यानी फोर्थ क्वाड्रेंट में कहाँ होगा सर, माइनस पाई बाई सिक्स के लिए। ये बस मुझे पता होना चाहिए। मुझे चाहिए थ्री थीटा, तो मल्टीप्लाइंग थ्रू आउट बाई थ्री, थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, ये भी थ्री से मल्टीप्लाई होगा, ये भी होगा, ये भी थ्री से मल्टीप्लाई होगा। This become your minus pi by two, this is your three theta and this become your pi by two. बन गई बात, बन गई कि नहीं बन गई? यस बन गई, दैट्स इट। तो इसका मतलब this is equal to three theta होगा। मैंने बोला 99% केसेस में होगा, यही होना चाहिए ना। सॉरी मैंने एक गड़बड़ कर दी यहाँ पे, ये इक्वल टू भी गिवन है, नो सॉरी ये इक्वल टू साइन नहीं है भाई, ठीक है, और ये हो भी नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता भाई?
क्योंकि बेटा ये ओपन इंटरवल में होता है मेरा टेंजेंट थीटा की जो प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच है वो open interval minus pi by two से लेकर के पाई बाई टू होता है, ये हमेशा वो ध्यान रखेगा, ठीक है। तो हमसे गड़बड़ भी होती है तो पता लग जाएगा अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है तो। बन गया, थीटा ढूंढ लो अब क्या होगा, ठीक है। तो sir x is equal to मैंने टेंजेंट थीटा लिया था, तो इंप्लाइज दैट मेरा क्या बनता है सर, थीटा क्या हो जाएगा, टेंजेंट इनवर्स एक्स, बस हो गया काम। This three into tangent inverse x is there. So now it's easy to find dy by dx. So dy by dx क्या हो जाएगा सर मेरा, थ्री कांस्टेंट है बाहर इंटू टेंजेंट इनवर्स का one divide by one plus x square, that's your answer, easy, that's it. इसका मतलब सिर्फ मुझे ये फॉर्मूले पता होने चाहिए, ठीक है। अब जो मैं बात कर रहा था, देखो जब आपको ऐसा दिख जाए ना कि सर ये फॉर्मूला इससे मैच कर रहा है, इसका मतलब ये फॉर्मूला बनेगा टेंजेंट थ्री थीटा का, ठीक है। इसका मतलब tangent inverse tangent three theta is equal to three theta. अब डायरेक्टली यहां से यहां आ गए, और थीटा क्या है सर, यहां से मुझे पता लगेगा एक्स को मैं टेंजेंट थीटा रखूंगा, मतलब टेंजेंट इनवर्स एक्स, इसका डेरिवेटिव लिख दो। यानी कुछ सेकंड्स में क्वेश्चन हो सकता है अगर आपने थोड़ी सी प्रैक्टिस कर ली है तो। मैं इनिशियल स्टेज पे ऐसी चीज़ें इसलिए नहीं बताता क्योंकि पहले बेटा प्रैक्टिस कर लो अच्छे से, अदरवाइज मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ आप गड़बड़ करोगे, ठीक है। हंड्रेड वन परसेंट बोल सकते हो आप, हंड्रेड भी नहीं, ठीक है। तो ट्रिक्स वगैरह के चक्कर में तभी, ट्रिक्स वगैरह क्या होते हैं, कुछ नहीं होता, कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। जब मैंने एक चीज़ को चार बार कर लिया ना, मुझे चीज़ें समझ में आने लग जाती है कि इस सर यहाँ जो फॉर्मूला आता है इसका जो एंगल आएगा ना, यानी जिस फॉर्मूला बन रहा होगा, जैसे टेंजेंट थ्री थीटा का, नेक्स्ट में किसका बनना था, साइन टू थीटा का फॉर्मूला बन रहा था, ठीक है, टू थीटा, दैट्स इट। तो मेरा आंसर यहाँ टू थीटा आया, यहाँ पे थ्री थीटा आया, टू थीटा थ्री थीटा जो भी फॉर्मूला बन रहा है बस वो एंगल फाइनल आंसर होगा। उस थीटा को रिप्लेस कर लो एक्स की फॉर्म में, उसी का डेरिवेटिव निकाल दो, आपका आंसर आ गया, दैट्स इट, ठीक है। तो बस आपका थोड़ा सा अगर कॉन्सेप्ट अच्छा है तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। So this is your question number ten, बस फॉर्मूले पता होने चाहिए, आपका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन आप कर लेना, कॉस टू थीटा का फॉर्मूला यूज होगा इसमें, tangent theta one minus tan square theta divide by one plus tan square theta, same you can do it yourself. And question number मैंने बोला इलेवन कर सकते हो आप, ठीक है। अब मैं मूव करता हूँ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में। देखो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व ने क्या बोला, y is equal to sine inverse one minus x square divide by one plus x square is, ये मुझे गिवन है, एंड x जो है वो जीरो से वन के बीच में है, ये कंडीशन मुझे गिवन है, ये क्वेश्चन है मुझे, ठीक है। तो पहले तीन क्वेश्चंस डायरेक्टली सिंपल थे, डायरेक्ट फॉर्मूला मुझे दिख रहा था, कोई दिक्कत नहीं। <clears throat> <coughs> सॉरी, यहाँ क्या किया जाए, यहाँ क्या किया जाए, क्या दिखता है आपको कि मुझे क्या करना चाहिए कि मेरा क्वेश्चन फटाफट से सॉल्व हो जाए। क्या ऐसा कोई साइन का फॉर्मूला है? अगर आप याद करो तो ऐसा कोई भी फॉर्मूला साइन को आपका नहीं दिखेगा कि जिससे मुझे साइन मिल जाए, ऐसा कोई भी फॉर्मूला नहीं है साइन का, ठीक है। तो साइन का कोई भी ऐसा फॉर्मूला नहीं है, ठीक है। चाहे आप साइन टू थीटा ले लो, साइन थ्री थीटा ले लो, फ्रैक्शंस में सिर्फ एक ही साइन का फॉर्मूला है, that is sine two theta, जो हमने पहले क्वेश्चन में यूज कर लिया, ठीक है। तो अगर आपको देखो माइंड सेट है, फॉर्मूले याद हैं तो अच्छी बात है, नहीं याद है तो एक बार लिख के देख लो कि भाई साइन तो साइन थीटा के ये, ये फॉर्मूले होते हैं मेरे पास, मैंने लिख लिए हैं, ठीक है, इनमें से कोई फिट नहीं बैठ रहा, ठीक है। तो साइन थीटा के जब फॉर्मूले फिट नहीं बैठते ना, तो आपके दिमाग में ये आना चाहिए सर कि साइन थीटा के फॉर्मूला होता है कि साइन अगर मैं 90 माइनस थीटा कर दूँ ना तो वहां से आ जाता है कॉस थीटा, यानी अगर मुझे कॉस थीटा भी मिल जाए तो भी मैं उसको साइन थीटा बना सकता हूँ, ठीक है। तो अब मैं वापस से आया, मैंने चेक किया सर क्या मैं इसको, फिर मैंने इसको देखा कि क्या मैं इसको कॉस थीटा की फॉर्म में चेंज कर सकता हूँ, ठीक है। तो फिर मेरे दिमाग में आना चाहिए सर बिल्कुल कर सकते हैं कि कॉस टू थीटा का एक मेरे पास फॉर्मूला होता है sir, that is your one minus tangent square theta whole divide by one plus tangent square theta, यानी ये वही है जो लास्ट क्वेश्चन में भी यूज होता, ठीक है। यानी मैं कौन सा बोला था, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपको करवा रहा हूँ, इलेवन और ट्वेल्व जो है, सॉरी जस्ट मिनट, हाँ क्वेश्चन नंबर इलेवन और ट्वेल्व में सेम चीज़ें यूज हो रही है। देखो सिर्फ डिफरेंस क्या है, वहाँ पे इसने यहाँ कॉस लिख दिया, यहाँ पे साइन लिख दिया, तो कॉस वाले में तो मुझे दिक्कत नहीं थी, मैं कॉस के ही फॉर्मूले ढूंढता, बट साइन वाले में मैं साइन के फॉर्मूले ढूंढता और फिर मैं फंस जाता कि सर ऐसा तो हो ही नहीं रहा, ठीक है। तो इट्स ओके बेटा, साइन का नहीं मिल रहा, मैं कॉस का लगा लेता हूँ एक मिनट के लिए, ठीक है। कॉस से ट्राई करें, कीजिए। तो मैं सब्सटीट्यूट करता हूँ, put x is equal to cos, sorry this is tangent theta, x की जगह टेंजेंट थीटा रखोगे तभी तो कॉस टू थीटा बनेगा, तो use it, this become y is equal to sine inverse one minus x की जगह this is your tangent square theta whole divide by one plus tangent square theta, clear, ठीक है। So this become your sine inverse, again this become your cos two theta. So अब इसका तो मेरे पास फॉर्मूला नहीं है, यहाँ साइन है तो यहाँ भी साइन चाहिए, तो अब मैंने इस चीज़ के लिए आपको ये बताया था, ठीक है। तो इसका मतलब अब मैं इसको लिख सकता हूँ sine inverse sine 90 minus two theta, ठीक है। और इन जनरल हम रेडियन में लिखते हैं तो बेटा इसको पाई बाई टू लिख दो, कोई बात नहीं, ठीक है, pi by two minus two theta, चीज़ें क्लियर, ठीक है। ऐसे लिखता हूँ sine 90 minus theta, first quadrant, first में सब कुछ पॉजिटिव, 90 बोलते हैं साइन को चेंज कर दीजिए कॉस में, two theta as it is, यानी इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ। अब ये जो है ना, ये कहाँ से कहाँ तक होना चाहिए सर, साइन थीटा, यानी ये माइनस पाई बाई टू से लेकर के पाई बाई टू के बीच में होना चाहिए, ठीक है। तो अब मेरे पास कंडीशन क्या है, मेरे पास कंडीशन है सर एक्स जो है मेरा वो जीरो से वन के बीच में लाई करता है। I think open interval equal to yes, ठीक है। तो x मैंने क्या लिया सर, सर मैंने x लिया टेंजेंट थीटा, इसका मतलब टेंजेंट थीटा जो है मेरा जीरो से वन के बीच में लाई करता है, यस नो, बिल्कुल सर। जीरो से वन के बीच में लाई करने का मतलब थीटा कहाँ से कहाँ तक है सर, थीटा मेरा जीरो से पाई बाई फोर के बीच में होगा, यानी जीरो पे जीरो होता है टेंजेंट और पाई बाई फोर पे क्या होता है सर, वन होता है, दैट्स इट। मुझे चाहिए सर पहले टू थीटा चाहिए, तो थ्रू आउट मैंने टू, टू से मल्टीप्लाई किया, multiplying throughout by two, two into zero is two, two theta is less than, इसको टू से मल्टीप्लाई करो क्या बचेगा पाई बाई टू। यहाँ तक चीज़ें क्लियर, ठीक है। इनइक्वलिटी आती होगी, होप सो भाई। मुझे ये पूरा निकालना है भाई, तो पहले मैंने टू थीटा निकाला, अब टू थीटा के आगे माइनस चाहिए मुझे, सो माइनस वन से जब मल्टीप्लाई करोगे तो इनइक्वलिटी क्या होती है, फ्लिप हो जाती है, साइन चेंज हो जाता है, दिस बिकम, सॉरी ये मैंने टू लिख दिया, two into zero zero, sorry minus करोगे तो this is minus into zero that is zero ही रहेगा, बट साइन क्या हो जाएगा flip, this is minus two theta, sine flip minus pi by two. यहाँ तक क्लियर, दैट्स इट। अब मुझे पाई बाई टू, adding pi by two throughout, pi by two plus zero you get pi by two is greater than pi by two add करो तो pi by two minus two theta is greater than pi by two minus pi by two, ये बन जाएगा जीरो। यानी मेरा ये जो एंगल है वो जीरो से किसके बीच में सर, पाई बाई टू के बीच में, यानी फर्स्ट क्वाड्रेंट में, फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो इसको मैं डायरेक्टली लिख सकता हूँ that is equal to pi by two minus two theta, that's it. Theta क्या लिया था वापस से भाई, थीटा क्या हो जाएगा टेंजेंट, तो this is pi by two minus two tangent inverse x is there. अब ये y है, डेरिवेटिव निकालोगे d y by d x, क्या हो जाएगा सर, कांस्टेंट जीरो माइनस टू मेरा as it is, tangent inverse x one divide by one plus x square, bar bar tangent वाली टर्म्स आ रही है हमारे पास, that's it, that's your answer, clear, that's it. So hope so चीज़ें क्लियर, ठीक है। दिस इज क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ठीक है। थर्टीन में इसने क्या कर दिया, थर्टीन में कॉस इनवर्स अंदर साइन का फॉर्मूला दे दिया भाई, अंदर क्या कर दिया, साइन का फॉर्मूला दे दिया, दैट्स इट, ठीक है। तो अब इसको क्या बनाओगे आप, एक्स को वही टेंजेंट थीटा लोगे तो ये फॉर्मूला जो आपका बनेगा वो बनेगा साइन टू थीटा का, ठीक है। साइन टू, साइन को चेंज करोगे कॉस में, सेम प्रोसीजर जैसे यहाँ किया वैसा ही आप वहाँ करोगे, ये आप क्वेश्चन करोगे खुद से, ठीक है, हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व थर्टीन, लास्ट दो क्वेश्चन इस एक्सरसाइज के वो करवा देता हूँ, फिर एक दो एक्स्ट्रा क्वेश्चन देख लेंगे। इसको हटाता हूँ मैं, समझ में आ रहा है भाई, चीज़ें क्लियर है?
देखो क्वेश्चन नंबर 14 क्या गिवन है sir, y is equal to sine inverse two x into root of one minus x square, और यहाँ पे इसने गिवन है कि x जो है मेरा माइनस वन बाई रूट टू से लेकर के वन बाई रूट टू के बीच में लाई करता है। ठीक है, clear, that's it. So again we have to differentiate it. So फिर से वही दिमाग में आना चाहिए, क्या ये कोई फॉर्मूला बन रहा है सर? सर बिल्कुल बन रहा है। अगर आपको याद हो कि साइन टू थीटा जो होता है वो होता है sir two sine theta into cos theta. ये सुनो, बिल्कुल ऐसा ही होता है। तो अगर मैंने x को साइन थीटा रख दिया तो वन माइनस एक्स स्क्वायर का रूट अपने आप ही क्या बन जाएगा, कॉस थीटा बन जाएगा। क्लियर? सो कर दीजिए। तो मैं करता हूँ put x is equal to sine theta, so this become your y is equal to sine inverse 2 sin theta into root of 1 minus x square. So root of 1 minus, एक बार मैं ऐसे लिख देता हूँ sin square theta. चीज़ें क्लियर, यहाँ तक किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। Sine inverse 2 sine theta से मुझे कोई दिक्कत नहीं है। 1 माइनस साइन स्क्वायर थीटा होता है सर कॉस स्क्वायर थीटा, और कॉस स्क्वायर थीटा स्क्वायर के ऊपर रूट हमेशा हम लिखते हैं मोड ऑफ कॉस थीटा। यहाँ तक चीज़ें क्लियर, यस और नो? यस सर, मुझे तो 2 साइन थीटा कॉस थीटा चाहिए, हमने तो मोड लगा दिया। ठीक है, तो अब ध्यान से देखो, अब बस अगर मुझे ये पता हो कि कॉस थीटा हमेशा पॉजिटिव है तो अपने आप कॉस थीटा बन जाएगा। तो इसके लिए मुझे क्या पता होना चाहिए कि थीटा क्या है भाई, कौन से क्वाड्रेंट में लाई कर रहा है ये। ठीक है, तो अब मैंने देखा सर x जो था माइनस वन बाई रूट टू से लेकर के वन बाई रूट टू के बीच में है, तो x क्या है सर, साइन थीटा। इसका मतलब साइन थीटा भी मेरा कहाँ है सर, साइन थीटा कहाँ है सर, वन बाई रूट टू से लेकर के माइनस वन बाई रूट टू के बीच में ही है। ठीक है, और ये कब होगा, जब थीटा कहाँ से कहाँ तक होगा सर, थीटा मेरा माइनस पाई बाई फोर से पाई बाई फोर के बीच में होना चाहिए। ये तो चीज़ें समझ में आती है, सिंपल सी वैल्यू से पता होनी चाहिए। साइन थीटा, साइन 45 क्या होता है, वन बाई रूट टू तो होता है, माइनस फोर्टी फाइव कर दोगे तो माइनस का वन बाई टू, यानी थीटा कहाँ से कहाँ तक है, यहाँ से यहाँ तक है। यानी कहाँ हो आप सर, मैं फोर्थ और फर्स्ट क्वाड्रेंट में हूँ, और फोर्थ और फर्स्ट में कॉस हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव। तो अब देखो 5 के ऊपर मैं मोड लगाऊं या ना लगाऊं कोई फर्क नहीं पड़ता, तो इसका मतलब ये हमेशा क्या रहेगा, positive. That's why this like this, this again sine inverse, this become your sine 2 theta. अब ये 2 थीटा कब होगा, जब ये 2 थीटा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में लाई करना चाहिए। Multiplying throughout by 2, you get है माइनस पाई बाई टू, you get है 2 थीटा एंड you get है पाई बाई टू। मैंने दोनों तरफ क्या किया, 2, तो ये है इसलिए मैं इसको 2 थीटा लिख सकता हूँ। वैसे हम क्या कर रहे हैं, ऑब्जेक्टिव पेपर्स कर रहे हैं तो लिखने की जरूरत नहीं होती, बट अगर आप सब्जेक्टिव पेपर करते हो तो आपको रीजन देना होता है कि as 2 theta lie between this and this, therefore This is equal to this, that's it, ठीक है। या फिर ये पहले ही सॉल्व कर लो इसको पहले, ठीक है, तो मैं डायरेक्टली बोल सकता हूँ कि दैट्स वाई, या फिर इसको इक्वेशन बना ले by one, you can say that, ठीक है। थीटा वापस से देखो क्या है, तो two as it is, theta is your sine inverse x, यहाँ से थीटा क्या बन जाएगा, साइन इनवर्स एक्स, वाई की वैल्यू ये है, अब आई थिंक मुझे आता है, तो d y by d x निकालो क्या आएगा, टू मेरा as it is, this become one divide by root of one minus x square, that's your answer. Easy, it's very very easy. So the last part, ठीक है, हटाओ उसको, ठीक है। अब चलो लास्ट पार्ट भी मैं करवा देता हूँ, एंड फिर हम कुछ देखो, ये टॉपिक ऐसा है जिसपे क्वेश्चंस कम पूछे जाते हैं, पहली बात तो ये है, ठीक है। ऊपर से प्रॉपर्टीज़ हमारे सिलेबस में नहीं है तो उस हिसाब से ये आना भी नहीं चाहिए, ठीक है। तो एक लेक्चर और लूँगा मैं बाद में इसी से रिलेटेड, क्योंकि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो एनसीईआरटी में सिर्फ ऐसे गिवन नहीं, मतलब इन कॉन्सेप्ट बेसिस आप कर सकते हो, लेकिन कुछ बच्चों को क्या चाहिए कि सर उस टाइप के स्पेसिफिक क्वेश्चंस मुझे चाहिए, ठीक है, तो उनके लिए हम एक एक्स्ट्रा क्लास लेंगे, ठीक है, कि एनसीईआरटी के अलावा भी इससे रिलेटेड किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, जहाँ पे डायरेक्ट फॉर्मूलों की बात नहीं होगी, मुझे कुछ और सब्सटीट्यूट करना होगा, और उसके भी मेरे पास कुछ स्टैंडर्ड फॉर्म रहती है, स्टैंडर्ड चीज़ें रहती है, कोई दिक्कत नहीं होगी उसमें भी आपको। सो लास्ट क्वेश्चन मुझे गिवन है sir, question number 15, y is equal to sec inverse 1 divided by two x square minus one, और इसने सिंपल सा गिवन है सर, एक्स कहाँ से कहाँ लाई करता है मेरा, 0 से वन बाई रूट टू के बीच में, ठीक है। तो ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल सी चीज़ें। मुझे इस पार्ट को बनाना है सेक, इस पार्ट को सेक बनाने का मतलब है वन डिवाइड बाय समथिंग, यानी इस वाले पार्ट को क्या बना लो, कॉस। ये पार्ट क्या बनना चाहिए, कॉस की फॉर्म में आना चाहिए, तभी तो वन बाई कॉस क्या सेक, क्या ये कॉस का कोई फॉर्मूला है सर? याद आ जाएगा कि कॉस टू थीटा जो होता है वो होता है two cos square theta minus one, यानी एक्स को क्या सब्सटीट्यूट कर दो सर, कॉस थीटा। एक्स को करोगे ये क्या बन जाएगा, cos two theta, one by cos two theta is sec, तो sec inverse sec two theta, और ये टू थीटा इसी में लाई करेगा तो ये आ जाएगा टू थीटा, थीटा क्या हो जाएगा टू कॉस इनवर्स एक्स। इसका डिफरेंशिएशन आता है, जस्ट मैंने हिंट दे दिया, आप कर सकते हो खुद से, ठीक है भाई। सो ये था आपका inverse trigonometric function, differentiation of inverse trigonometric function, जितना आपका एनसीईआरटी में है, ठीक है, not according to the syllabus मैं बोल सकता हूँ कि प्रॉपर्टीज़ मैंने नहीं पढ़ी है, प्रॉपर्टीज़ के बगैर मैं क्वेश्चंस नहीं कर सकता वैसे तो, ठीक है, बट इन जनरल हमें दिया हुआ है ये चीज़ें, ठीक है। कुछ बाकी सैम्पल पेपर वगैरह में ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो ठीक है, बट कर सकते हो, कोई ज़्यादा मुश्किल टॉपिक नहीं है, एक छोटी सी प्रॉपर्टी है भाई। बाकी चीज़ें आपने ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मूलेज आपने इलेवंथ स्टैंडर्ड में पहले ही पढ़े हुए हैं, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें अच्छे से समझ में आ रही है। अगर आ रही है तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। अभी के लिए थैंक यू।